शेहनाज गिल ने Big Boss 14 पर दिया है इंटर्वियू शेहनाज ने दिया है Freshers के गेम खेलने के तरीके पर बयान शेहनाज ने Big Boss 14 के Freshers पर क्या कहा चलिए आपको ये बताते हैं शेहनाज गिल ने कहा मैं ये सीजन देख रही हूँ मुझे लगता है कि अभी सब के रंग सामने नहीं आए है कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितना अच्छा और कितना प्यारा बनने की कोशिश करते हो बिग बॉस आपकी असली परसनालिटी बाहर निकलवा ही देंगे ये शो आपको और आपके पेशन्स को टेस्ट करता है लेकिन अभी तो ऐसे लग रहा है कि किसी को कुछ पता ही नहीं कि उनको घर के अंदर करना क्या है किसी का कोई पॉइंट ओव व्यू ही नहीं है पूरे तरीके से सीनियर्स पर निर्भर है फ्रेशर्स अपनी गेम खेल ही नहीं रहे कोई कॉम्पिटीशन नाम की चीज नहीं आगे शेहनास गिल ने कहा हमारे सीजन में पहले वीक से लेकर आखिर तक जिसने जो भी किया लेकिन सबने अपना बेस्ट दिया मगर इस सीजन में फ्रेशर्स कुछ करना ही नहीं चाहते ऐसा लग रहा है जैसे सीनियर्स इने रिमोट से चला रहे हैं अगर मैं इस सीजन में होती तो मैं सीनियर्स को ब्लाइंडली फॉलो नहीं करती अपने दिमाग से फैसले लेती और जो करती डंके की चोट पर करती शेहनाज ने इन फ्रेशर्स को एडवाइस देते हुए कहा कि मेरा एडवाइस इन फ्रेशर्स को यहीं होगा कि खुद का वजूद रखो लड़ो भिड़ो और एकदम शेर की तरह रहो किसी के आगे पीछे पूच बन कर मत रहो अपना गेम खेलो विदाउट बिम सेलफिश अपना स्टैंड तो हर कोई लेता है मगर दूसरे का स्टैंड देना सीखो पहीं शेहनाज ने ये भी कहा कुछ तो दिखाओ कुछ दिखी नहीं रहा है शो में वेल येस शेहनाज को लगता है कि फ्रेशर्स कुछ नहीं कर रहे है शो चल ही सीनियर्स के बज़ा से रहा है तो ये था बिग बॉस को टीम के कंटेस्टेंट्स पर शेहनाज गिल का रियाक्शन फाइनल कॉट इंटर्टेंट इस